आज एक खबर बाइरल हो रही है कि आपको बीम सिंह ने अपनी पार्टी से निस्कासित कर दिया है अगर क्या कारण है क्या यह सच है अगर सच है तो इसा क्यों नहीं निस्कासित नहीं कर कर दिया है हमने इस्तीफा दे दिया कारण यह रहा कि 11 दिन चेनी मिल बंदर ही गन्ना भुकतान को लेकर के 13 दिसंबर को समझाता हुआ समझाता में जिले के मुखिविकास अधिकारी महोदे के हस्ताचर है उन्होंने प्रमाडित किया है कि यह पत्र हमारे सामने लिखा गया है और हम इसके गवाह हैं उसमें 31 दिसंबर तक किसानों का संपूर्ण भुकतान करने का वादा किया गया है अस्वासन पत्र में उसके साथ में नवीन इस साल का गन्ना भुकतान जो है 14 दिन के अंतरगत अत्काल भुकतान देने की बात कही गई है उसके बाद में बैलगाडी सट्याधारकों का संप पून बकाय गन्ना भुकतान करने के लिए माननी किया गया है और 10 टालीस अधिक सटेदारों का पचास फिषच्टी का गन्ना भुकतान करने का माननी की आ गया है उसके साथ में जो माननिय बिधायक Джi ने मान दिधायक अर्विंद गीरी जी ने जो बजाज चीनिमिल के खिलाप जो रिपोर्ट दर्ज करवाई है गोला कुटवाली में उसमें इन्होंने कहा था कि हम किसानों के बयान दर्ज कराएंगे आज तक इन्होंने बयान दर्ज नहीं कराए हैं इसको लेकर करके आज धरना पर दर्शन चल ला है आज तीन दिन बीट गए कोई अधिकारी यहां पे किसानों की सुध लेने नहीं आया है कोई उनकी सुनने के लिए नहीं आया है तब आज हम तूट गए और हमने इस्दियम होदे का पत्र लिखा और इस पत्र में कहा कि यद किसानों की कोई सुनवाई नहीं आज होती है तो दो पहर के बाद में जो बजाचीनी मिल गोला की चीनी विक्री के लिए जो लोड होगी उसको हम गेट से बाहर निकलने नहीं देंगे दो पहर के बाद में साइकड़ों किसान निकठे हो गए और साइकड़ों किसानों के साथ बाइगास गेट पर पहुंच करके वहां पे जो है फट्था विटा दरा विचा करके हम लोग बैट गए वहां पे आनन फानने 15 मिन न लेकिन तीन दिन से बैठे हम लोग धरने पे एक दिन भी हैं कहने हैं 31 जन्वरी तक संपूर्ण बुक्तान करने का वादा है जबकि अस्वाशन पत्र पर 31 दिसंबर दर्ज है आज तक जो अस्वाशन पत्र में बादा किया था उसमें एक भी बिंदु पर उन्हों ने हल नहीं निकाला है स्वा आए किसांगों के खातों में पैसा नहीं दिया है इसलिए आट कुसाग्र बजार जी ने माननिये बियम सिंग जी फोन करके या कैसे भी इनके इनके उपर कुछ कहा होगा कहने के बाद में उनके दबाव में भी हम सिंग ने हमको फोन किया कहा कि यह धर्ना हटाओ धर्ना करने का समय नहीं है इनको समय दीजिएगा आगे धर्ना करिएगा और तब तक जो है 31 दिजम्मर तक 100 करोड यह आल चि दायक जी को पत्र लिखा फिर एष्डियम महोदे को लिखा अब मुक्य विकास अधिकारी महोदे को लिखा अब यह बादा खिलापी बरदास्त नहीं होगी किसान हमारे साथ में हैं हम अगर फिर इन्होंने कहा कि अगर आप नहीं धर्ना हटा होगे तो हम तुमकों आप यह बादास्त नहीं होगी और हम किसानों की हर पीड़ा में उनके साथ में हैं गन्ना बुक्तान जब तक नहीं मिलेगा और जो बादा खिलापी की है उसको पूरा नहीं करेंगे तब तक हमारा धर्ना परदोशन जारी रहेगा हमने उनका उनका बाइनर हटा दिया हमन हमारा प्रोग्राम हम किसान है किसान के बेटा है हमारा मौलिक अधिकार है किसान की मदद करने के लिए हम किसान की मदद करते चले आया है किसान की मदद में हमेशा खड़े रहेंगे किसान की लडाई लड़ते रहेंगे और यह धरना परदर्शन जब तक चलेगा 31 दिसंब में इतना ही फिर मिलाकात होगी अग्रे समाचार के साथ देखते रहे भी एस लाइब डिस